दोस्तों, एच टी टी फोर्टी न्यूज़ में है, ये एक ट्रेनर एयरक्राफ्ट है। हाल ही में जेडी दतूरी, जो हल के फ्लाइट टेस्ट इंजीनियर कमांडर हैं, उनकी एक exclusive discussion All India Radio News के साथ हुई और इस डिस्कशन में उन्होंने एच टी टी फोर्टी के साथ जुड़े हुए कुछ इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स शेयर किए हैं। दिस इज द रीजन कि आज हम इस एच टी टी फोर्टी के बारे में डिस्कशन करें, because it is part of news and of course current affairs. H T T forty का मतलब होता है Hindustan Turbo Trainer 40। ये एक इंडिजीनियसली डिजाइंड और डेवलप्ड एयरक्राफ्ट है, एक छोटा सा प्लेन है। इसको बनाया है हल ने, यानी कि Hindustan Aeronautics Limited ने। और ये किस कैटेगरी में आता है? इसको कहते हैं बी टी ए, यानी कि बेसिक ट्रेनर एयरक्राफ्ट। नाम से ही पता चल जाता है कि हमारी जो डिफेंस सर्विसेज है, फॉर एग्जांपल हमारी जो एयरफोर्स है, तो एयरफोर्स अपने पायलट्स को जो बेसिक ट्रेनिंग देती है ना एयरक्राफ्ट की, वो इस प्लेन में देती है, राइट। या फिर इस प्रकार के जो एयरक्राफ्ट होते हैं उनमें पायलट्स जो होते हैं, नए पायलट्स जो होते हैं, उनकी बेसिक ट्रेनिंग होती है। आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये रहा एच टी टी फोर्टी, एक छोटा सा विमान है, टू सीटर है, राइट। और जो जेडी दतूरी साहब हैं, उन्होंने ये बताया कि उसमें वो सारी चीज़ें हैं जो एक बी टी ए में होनी चाहिए, जैसे कि इसमें लेटेस्ट एवियोनिक्स हैं, एयर कंडीशनड कैबिन है विच इज़ वेरी गुड, और सबसे इंपॉर्टेंट इजेक्शन सीट्स भी हैं कि अगर कोई अनटोवर्ड इंसिडेंट हो गया तो पायलट्स जो हैं वो इजेक्ट कर सकते हैं, एटलीस्ट उनकी जान जो है वो बच जाएगी। अब एक अच्छी खबर है, खबर यह है कि ये एच टी टी फोर्टी जो है, बेसिकली दोस्तों मैं एच टी टी फोर्टी या फिर एच टी टी कहूँ तो समझ लेना we are talking about this H T T forty. तो अच्छी खबर यह है कि ये जो एच टी टी है इसको सर्टिफिकेशन मिल चुका है, इसने सारे टेस्ट्स जो हैं वो कंप्लीट कर लिए हैं, क्लियर कर लिए हैं, तो ये एक गुड न्यूज़ है। इसका मतलब यह है कि अब इसका मास प्रोडक्शन जो है वो हम कर सकते हैं। गुजरात की जो राजधानी है गांधीनगर, तो वहाँ पर 2022 में डिफेंस एक्सपो हुआ था और 2022 के डिफेंस एक्सपो में हमारे प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब गए और वहाँ पर उन्होंने इस एच टी टी फोर्टी को अनवेल किया था। अब हम एच टी टी फोर्टी के साथ जुड़ी हुई कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ों को भी जानने वाले हैं। 2013 से हल जो है वो इसको बनाने की कोशिश कर रहा है, राइट। 2013 से जून 2022 में, यानी कि लगभग आप पकड़ लीजिए 9 सालों के बाद, ये जो एच टी टी है इसको प्रोविजनल एयरवर्थीनेस सर्टिफिकेट जो है वो C E M I L S E जो बेंगलोर में है, यानी कि centre for military airworthiness and certification से 9 साल के बाद ये सर्टिफिकेट मिला। तो यही चीज़ बता देती हैं कि ये जो हल है उसकी स्पीड इस पर्टिकुलर बीटीए को लेकर जो है वो काफ़ी स्लो रही है। अब खबर यह कहती है, न्यूज़ रिपोर्ट्स ये कहते हैं कि ये जो बीटीए है इसका प्रोडक्शन जो है वो नेक्स्ट ईयर या फिर इस साल हो सकता है, राइट। कुछ खबरें ये कहती है कि नेक्स्ट ईयर से प्रोडक्शन होगा, कुछ खबरें ये कह रही है कि अर्ली 2023 से इसका प्रोडक्शन जो है वो स्टार्ट हो जाएगा। As far as I know कि क्योंकि इसको जो एक लेटेस्ट सर्टिफिकेट जो है वो मिल चुका है तो अब इसका प्रोडक्शन जो है वो आगे क्रिएट किया जा सकता है। और हाल ही में जो हमारी Indian Air Force हैं, एयरफोर्स ने 70 ऐसे बीटीए खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट जो है वो हल को दिया है और जब ये 70 आ जाएंगे तो उसके बाद 38 बीटीएस जो है वो भी प्रोवाइड करने हैं। तो एज यू कैन सी कि 100 से भी ज़्यादा, प्रिसाइसली 108 ऐसे बीटीएस का ऑर्डर जो है वो Indian Air Force ने हल को दिया है। नाउ फर्स्ट बैच जो है इसका, जिसमें पहले दो एच टी टीज़ बनाए जाएंगे, तो ये लेट 2024 या फिर अर्ली 2025 तक Indian Air Force को मिल जाएंगे। पहले दो ऐसे दिए जाएंगे, उसके बाद 8 दिए जाएंगे, दैट विल बी इन 25 और 26, और फिर उसके एक साल के बाद एक साथ 20 एयरक्राफ्ट जो है वो दिए जाएंगे। फिर धीरे धीरे कैपेसिटी जो है वो बढ़ती जाएगी। I am sure you are also interested कि अभी हम किस प्रकार का या फिर अभी जो बीटीए यूज़ कर रहे हैं वो कौन सा है, वो फॉरेन का बीटीए है। You will be curious to know this thing as well कि पहले जो हैं हम जिस एरोप्लेन का इस्तेमाल करते थे या फिर Indian Air Force जो करती थी वो भी हल नहीं बनाया था। इसका नाम था दीपक, हिंदुस्तान पिस्टन ट्रेनर 32, HPT 32। अब इसका सबसे बड़ा प्रॉब्लम यह था कि इसके बहुत सारे एक्सीडेंट्स हो रहे थे और यही सारे एक्सीडेंट्स में बहुत सारे हमारे पायलट्स और जो हमारे ट्रेनर्स होते थे, पायलट के ट्रेनर्स, तो उनकी मृत्यु हो जाती थी। तो इस वजह से सरकार ने फाइनली 2009 में इस दीपक जो है उसकी चाबी निकाल ली या फिर दीपक जो है उसको ग्राउंडेड कर दिया कि अब इस दीपक को हम नहीं उड़ाएंगे। फिर उसके बाद एक नए एरोप्लेन की तलाश हुई और फिर स्विट्ज़रलैंड का एक प्लेन जो है उसका इस्तेमाल फिलहाल किया जाता है। अब एच टी फोर्टी को बनाने की जब भी बात आती थी तो Indian Air Force जो है वो थोड़ी नाराज़ हो जाती थी। उसके पीछे बहुत सारे रीजंस थे। 2012 की बात करें तो 2012 में Indian Air Force ने ये जो बीटीए है उसको बनाने का जो प्रपोजल उनके पास आया तो एयरफोर्स ने मना कर दिया कि हमें आपका इंडिजीनियस बीटीए जो है वो नहीं चाहिए। उसके पीछे कुछ रीजंस हैं। नंबर वन रीज़न ये दिखाया कि जो अभी इस्तेमाल किया जा रहा है 75 स्विस पिलाटस PC seven Mac two, तो इसके कंपैरिजन में जो हमारा इंडिजीनियस बीटीए है वो ज़्यादा एक्सपेंसिव है। दूसरी चीज़, Indian Air Force ने ऑलरेडी वन बिलियन डॉलर के ये जो फॉरेन के प्लेन्स है स्विस पिलाटस, तो इसको मंगवाने का ऑर्डर जो है वो दे दिया है, राइट। तो ये भी रीज़न है। इसके अलावा जो स्पेयर पार्ट्स और सर्विसेज, तो ये सारे इश्यूज़ की वजह से Indian Air Force जो है was not inclined to buy this indigenous BTA। और आईएएफ और हल के बीच में इस चीज़ को लेकर जो एक प्रकार की बैटल है, कोल्ड वॉर जो है वो चलता रहा। 2014 में Indian Air Force के पास से जब पैसे मांगे हल ने कि आप हमें थोड़े पैसा दीजिए तो हम ये प्रोटोटाइप जो है वो बनाएंगे, हम एक सैंपल प्लेन बनाएंगे या फिर उनको देखिएगा एक्सेट्रा। Indian Air Force ने कह दिया कि हम आपके इस प्रोजेक्ट को फंड नहीं करेंगे। फिर 2016 में हल ने एक प्रोटोटाइप बनाया, खुद के पैसे लगाए और एक प्रोटोटाइप जो है वो तैयार किया और उसकी मेडन टेस्ट फ्लाइट यानी कि उसकी पहली जो उड़ान है वो भी भरी। और तब भी Indian Air Force जो है वो उतना ज़्यादा क्यूरियस नहीं था। फिर लेट 2016 में सेकंड प्रोटोटाइप जो है वो क्रिएट किया गया और वो यही समय था जब Indian Air Force जो है उसका इंटरेस्ट इंडिजीनियस बीटीए को लेकर जो है वो फिर से किंडल हो गया। मीन्स नाउ आईएएफ जो है पहले क्यूरियस था, अब वो काफ़ी इंटरेस्टेड हो गया। मिड 2019 में हल ने आईएएफ को कहा कि आप हमें रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल जो है वो सेंड कर दीजिए ताकि हम ये जो एच टी टी फोर्टीज़ हैं तो इसके प्रोडक्शन को फास्ट ट्रैक मोड पर लेकर आए। और ये जो रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल है उसी के साथ साथ 200 करोड़ रुपीस भी मांगे हल ने आईएएफ से कि आप हमें ये पैसे दीजिए ताकि जो अभी हनीवेल गैरेट जो यूएसए की कंपनी है तो उनका जो एक single shaft turboprop engine use किया जा रहा है तो इस, इसको जो इलेक्ट्रॉनिक करना है या फिर इसमें कुछ अपग्रेड्स करने हैं तो वो हम इन पैसों से कर सकें। फॉर्मर हल के चेयरमैन आर माधवन साहब ने अपने शब्दों में ये बताया कि this money was needed to replace the TPE 33112B's electronic engine controller with a full authority digital engine controller for enhanced thrust before the BTA was cleared for manufacture. कि इसमें जो इंजन यूज़ किया जा रहा है तो इसमें एक अपग्रेड की ज़रूरत है और इस अपग्रेड के लिए हमें पैसों का पेमेंट करना पड़ेगा। तो आप पहले 200 करोड़ रुपीस जो है वो हमें ट्रांसफ़र कर दीजिए and we will start the production. तो इस प्रकार के अप्स एंड डाउन्स जो हैं एज वी कैन सी वो हमें देखने को मिलते रहे। अर्ली 2021 में आईएएफ ने 75 एच टी फोर्टीज़ जो हैं इनको देने का एक ऑर्डर जो है वो इश्यू किया और इसी के साथ जैसे मैंने आपको बताया कि 38 और बी टी एज जो हैं उनको भी बनाया जाएगा, बट लेटर ऑन, राइट। पहले ये दो आ जाए, उसके बाद जो आठ आ जाए, उसके बाद बीस और उसके बाद बाकी का जो नंबर, जो भी नंबर्स बाकी हैं वो बाकी धीरे धीरे करके हल जो है इसका प्रोडक्शन करेगा। So that's basically everything about this H T T forty. I am sure आज की इस डिस्कशन से आपको बहुत सारी इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन, नॉलेज मिली होगी। Thank you very much for your love and support. God bless you all. जय हिंद।